तीन दसकों का खत्म हुआ इंतिजार व्याजजी तैखाने में कोल्ट ने दी पूजा की इजाज़त फिर लोटाई माता श्रिंगार गोरी ग्यान वापी पर फिर गूझेंगे घंटे और घडियार व्याजजी के तैखाने पर फिर होगा पूजा और पाठ 31 साल बाद आया एतिहासिक फैसला हिंदू पक्ष को मिला पूजा का अधिकार ग्यान वापी में तीन दसकों के इंतिजार के बाद एक बार फिर माता श्रिंगार गोरी लोटने वाली है ब्याजजी के तैखाने में माता स्रिंगार गोरी की पूजा करने की इजाजत जिला कोर्ट ने दे दी है जिसके बाद हिंदू पक्ष में जसनिका माहौल है जिला जस ने अपने आदेस में वेरिकेटिंग हटाने और काशी विशुनात मंदिर के पूजारियों से पूजा कराने का आदेस दे दिया है ये याचिका शोमनात व्यास के नाती सेलेंद्र पाठक ने दायर की थी 31 साल बाद बाराणसी कोर्ट ने एतिहासिक फैसला सुनाते हुए ज्यानवापी परशर के अंदर व्याजी के तेखाने में हिंदू पक्ष को पूजा करने का अधिकार दे दिया है मुसलिम पक्ष की आपत्यों को नजर अंदाज करते हुए कोर्ट ने एतिहासिक फैसला सुनाया है 1993 में मुलायम सिंग की सरकार ने ज्यानवापी इस्थित व्याजी के तेखाना में पूजा रोग दी थी और ताले लगवा दिये थे लेकिन व्याजी के परिवार ने इस पर आपत्ती दर्ज कराई और पूजा का अधिकार मागा इसके बाद जिला जद डॉक्टर अजे कृष्णा विस्वेश की इदालत ने दोनों पक्ष को सुननी के बाद एतिहासिक फैसला सुना दिया एक सप्ताह के भीतर ज्यानवापी परशर के अंदर व्याजी के तैखाना में काशी विस्वनात के पुजारियों के द्वारा पूजा पाट सुरू हो जाएगा इतना ही नहीं कोट ने नंदी के सामने की वेरिकेटिंग को खोलने की भी अनुमती दे दी है अब वराणसी में ग्यानवापी मस्जित के अंदर भी घंटे घडियाल और संख गुजेंगे पूजा पाट होगी एसाई के सर्वे के बाद ग्यानवापी परसर के अंदर मंदिर के पुक्ता प्रमाण मिले हैं भगवान शिव गडपती और विश्नु के अवशेस मिले हैं मंदिरों के मंडप मिले हैं और 34 ऐसे प्रमाण मिले हैं जो की चीक कर चिला रहे हैं कि दरशल ग्यानवापी मस्जित नहीं मंदिर थी फिलहाल ग्यानवापी के मंदिर और मस्जित का फैसला तो अभी कोर्ट में है लेकिन व्याजी के तैखाना की पूजा के अधिकार मिल जाने से पूरी कासी में उत्सव का माहौल है यह लंबी लड़ाई के पहले पड़ाओ की सुर्वात है यह कासी विश्वनात के अधिकार की लड़ाई की पहली जीत है ग्यानवापी के अस्तित्व पर पहला अदालती आदेश है आयोध्या तो जहाकी है कासी मतुरा बाकी है यह नाराप सच होने लगा है राम लला की प्रान प्रतिष्ठा के बाद अब कासी में ज्यान वापी का मसला भी हिंदूओं के पक्ष में आता हुआ दिखाई दे रहा है कोटिस सनात्नियों की अभिलाशा को पूर्ण करने वाले इस अदालती आदेश के बाद अब ग्यानवापी बिवात की फिजा बदलने लगी है धीमे धीमे ही सही लेकिन हिंदू पक्ष में किये गए दावों को अब दम मिलने जा रहा है ASI के सर्वे ने ही राम मंदिर निर्माड की अधार शिला रखी थी और ग्यानवापी पर भी ASI सर्वे ने मंदिर की मोहर लगाई है बाबा विश्वनात के भक्तों के लिए ये हर्श का विशे है